जब सत्ता की ताकत के सामने सवाल कमजोर पड़ जाएं तो आवाज बुलंद करनी पड़ती है। बोल कि लब आजाद हैं तेरे। NewsClick पर मेरे साथ।
बोल के लब आजाद है तेरे, बोल ज़बां अब तक तेरी है।
NewsClick की स्वतंत्र और आजाद पत्रकारिता को समर्थन दीजिए। इस लिंक पर क्लिक कीजिए, ज्वाइन पर क्लिक कीजिए और उसके बाद हमारी मेंबरशिप को ग्रहण कीजिए। आपके सामने तीन विकल्प हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं बोल के लब आजाद हैं तेरे और एक बार फिर मैं अपने दर्शकों का शुक्रिया अदा करना चाहूंगा कि इस मुश्किल वक्त में आप NewsClick का साथ दे रहे हैं हमारी सदस्यता को ग्रहण करके, ताकि हम इसी तरह से आपके जुड़े मुद्दे, आपसे जुड़े मुद्दे जो हैं वो उठाते रहें और इस सरकार से सवाल करते रहें। और आज जो दो मुद्दे मैं आपके सामने लाया हूं वो आपके स्क्रीन पर है। मुद्दा नंबर एक, उत्तर प्रदेश में कोरोना के दौरान और कोरोना के बाद हालात बद से बदतर हैं, मगर योगी सरकार का एक ही काम है दोस्तों, प्रचार और प्रसार के जरिए खबरों को दबाओ। मुद्दा नंबर दो, बेरोजगारी का दंश। और यकीन मानिए दोस्तों, यह बेरोजगारी किसी Black Fungus से कम नहीं है। कोरोना के बाद देश के सामने बेरोजगारी का बहुत बड़ा संकट है। आज हम उसकी चर्चा करने जा रहे हैं क्योंकि यह सरकार उसकी चर्चा नहीं कर रही है। शुरुआत हम करना चाहेंगे योगी सरकार से। जी हां, योगी सरकार, योगी सरकार जिसका पूरा ध्यान इस बात पर है कि किसी तरह से प्रचार और प्रसार के जरिए अपनी पालतू मीडिया के मुंह में रुपए जो हैं वो घुसाए जाएं, जिसके जरिए हकीकत जो है वो छुपाई जाए। जी हां, मैं आपको बतलाने वाला हूं दोस्तों कि बस्ती में क्या हुआ। आप जानते हैं क्या हुआ बस्ती में? बस्ती में दोस्तों कोरोना की जांच को लेकर एक वीडियो आया है। यहां पर कुछ लोगों को देखा जा सकता है कि किस तरह से वो कोरोना की जो स्टिक्स हैं उसे तोड़ रहे हैं और उसे बर्बाद कर रहे हैं, मगर यह बतला रहे हैं कि हां हमने जांच कर ली है। मैं चाहता हूं आप ये वीडियो देखिए और फिर मैं उसकी चर्चा करूंगा। देखिए वीडियो किस तरह से कोरोना को लेकर जो स्टिक्स हैं, जो आरटीपीसीआर के जो सेट्स हैं, उन्हें बर्बाद किया जा रहा है। देखिए,
उनके उम्र कितना है? अट्ठाईस। और क्या नाम है?
श्रेयांशी श्रेयांशी पाँच साल का बाबू।
हाँ?
हाँ।
पनिया पी लो यार, पनिया पी लो।
बेनी मने तो चार।
और फिर दावा क्या किया जाता है दोस्तों? दावा यह किया जाता है कि देखिए हमारे गांव में तो कोई कोरोना है ही नहीं, उत्तर प्रदेश में कोरोना है ही नहीं। मैं आपको बतलाना चाहता हूं कि भारत समाचार उन गिने चुने न्यूज चैनल्स में से है जो कि आज की तारीख में योगी सरकार से सवाल कर रहे हैं। उनका इस खबर पर क्या कहना है आपके स्क्रीन पर।
ब्रेकिंग न्यूज बस्ती, भारत समाचार की पड़ताल पर लगी मोहर। ग्रामीणों के साथ हो रहा खिलवाड़, जांच के नाम पर खानापूर्ति, covid जांच के नाम पर स्वास्थ्य विभाग के कर्मचारी ग्रामीणों की जिंदगी के साथ मजाक कर रहे हैं। कोरोना किट की खुलेआम की जा रही है बर्बादी। ग्रामीण इलाकों में भेजे गए जांच कर्मियों की उदासीनता से हो रही है जांच प्रभावित। टारगेट पूरा करने के नाम पर खराब कर रहे हैं कोरोना किट। बिना सैंपल लिए स्टिक को तोड़कर रखने का सामने आया वीडियो। जी हां, ये वीडियो जो इस वक्त आप अपने स्क्रीन पर देख रहे हैं, इस वीडियो में आप देख सकते हैं किस तरह से कोरोना किट को बर्बाद किया जा रहा है और फिर बाद में दुनिया को यह बताया जाएगा कि देखो हमारे गांव में तो कोरोना है ही नहीं। और उत्तर प्रदेश के गांव में क्या हो रहा है आप जानते हैं। गांव में कोरोना नाम की कोई चीज ही नहीं है। गांव वाले जो हैं कोरोना नहीं बल्कि किसी और बीमारी से मर रहे हैं, यह दुनिया को बताया जा रहा है। मैं आपको बताता हूं, एक बात नहीं उत्तर प्रदेश की, कई बातें हैं और अब मैं आपको बतलाने वाला हूं कौन सी बातें। दोस्तों, अब जो आपकी स्क्रीन पर खबर है ये वो खबर है जिसे अखबार अंदर दबा देते हैं, मगर ये बहुत ही गंभीर खबर है। खबर देखिए क्या है। ऑक्सीजन 30 किलोमीटर में बढ़ गई बयालीस हजार की कीमत। डीएम ने एसडीओ को जांच सौंपी, कईयों की फंसेगी गर्दन। खबर क्या है मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। ज्ञानपुर, अक्सर किसी न किसी मामले को लेकर सुर्खियों में रहने वाला जिले का स्वास्थ्य महकमा एक बार फिर विवादों में घिर गया है। ताजा मामला ऑक्सीजन सिलेंडर की खरीद को लेकर है। मिर्जापुर में जिस सिलेंडर को बारह हजार रुपए में स्वास्थ्य विभाग ने खरीदा, वही जिले में चौवन हजार रुपए में खरीद की गई। मात्र 30 किलोमीटर की दूरी में बयालीस हजार रुपए की कीमत बढ़ गई। सिर्फ 30 किलोमीटर में बयालीस हजार की जो है कीमत बढ़ गई। मैं ये जानना चाहता हूं आखिर इसकी जवाबदेही किसकी है? क्या इसी तरह से आप मुद्दे को दबाते रहेंगे? अब मैं आपको बताना चाहता हूं दोस्तों कि इस मुद्दे पर भदोही की जो मुख्य चिकित्सा अधिकारी हैं लक्ष्मी सिंह, उनका क्या कहना है। लक्ष्मी सिंह जो कह रही हैं वो बहुत ही हैरत में डाल देने वाली बात है। लक्ष्मी सिंह ये कह रही थी कि कोरोना की जो पहली लहर थी तब भी ऑक्सीजन के सिलेंडर्स चौवन हजार में खरीदे गए या बिके। क्या कहा जा रहा है, सुनिए आप उनकी बात।
मैम चौवन हज़ार रुपये वाली जो बात आ रही है वो क्या है? क्या पिछले लहर में चौवन हज़ार रुपये में खरीदी गई थी तो किस प्रक्रिया के तहत वो खरीदी?
पिछली लहर में हम लोगों को वहाँ वहाँ पे एक निर्धारित दर दिया गया था। माननीय
शत्रुंजय सिंह शासनादेश।
शासनादेश हम लोगों को शासनादेश मिला था वहाँ से। तो फर्स्ट उसमें हम लोगों को थोड़ा सा वहाँ से जो दर आए, निर्धारित दर आया था, उसी हिसाब से हम लोगों को फोर्टी सिलेंडर्स लिया गया।
दोस्तों, इस मुद्दे को आम आदमी पार्टी ने भी उठाया। आपकी स्क्रीन पर sanjay singh का बयान, जब लोग तड़प रहे थे तब उत्तर प्रदेश में हो रहा था सिलेंडर घोटाला। और बात यहां पर नहीं रुकती दोस्तों, अब आपके सामने एक और शॉकिंग खबर है। सुल्तानपुर के 12 कस्तूरबा विद्यालयों में सामने आई गड़बड़ी।
स्कूल बंद, मगर बावजूद इसके स्टेशनरी और भोजन के लिए निकाले गए 44 लाख रुपए। और यह सिर्फ एक जगह से है दोस्तों। स्कूल बंद थे, विद्यार्थी नहीं आ रहे थे, फिर भी स्टेशनरी और भोजन के लिए 44 लाख रुपए निकाले गए। क्यों? और मैं आपको बताना चाहता हूं इस अखबार की पड़ताल क्या कहती है आपके स्क्रीन पर। देखिए क्या कह रही है पड़ताल। 18 जिलों में 9 करोड़ के घपले का अंदेशा। जानकारी के मुताबिक प्रदेश भर के 18 जिलों में कुल 9 करोड़ रुपए की धनराशि निकाली गई। इसमें बरेली 44 लाख रुपए, बिजनौर में 74 लाख रुपए, देवरिया में 68 लाख रुपए, फतेहपुर में 31 लाख रुपए, गाजियाबाद में 18 लाख रुपए, गोंडा में 96 लाख रुपए, कांशीराम नगर में 41 लाख रुपए, मऊ में 23 लाख रुपए, मेरठ में 26 लाख रुपए, मुरादाबाद में 39 लाख रुपए, प्रतापगढ़ में 76 लाख रुपए, रायबरेली में तिह-, 63 लाख रुपए, संत कबीर नगर में 38 लाख रुपए, श्रावस्ती में 26 लाख, सोनभद्र में 26, सुल्तानपुर में 44, उन्नाव में 47, बनारस में 37 लाख रुपए निकाले गए। यानी कि स्कूल्स बंद थे, फिर भी खाने के नाम पर, स्टेशनरी के नाम पर करोड़ों रुपए निकाले गए। इस पर क्या कहना है आम आदमी पार्टी के sanjay singh का, आइए सुनते हैं।
बेईमानी के इतनी बड़ी घटना मैं समझता हूं आपने पहले कभी नहीं सुनी होगी कि महामारी में जब लोगों के घरों में बच्चे, बच्चों की जान जा रही थी, बुजुर्गों की जान जा रही थी, माताओं बहनों की जान जा रही थी, उत्तर प्रदेश के बेसिक शिक्षा मंत्रालय के अधीन यानी सतीश द्विवेदी जी के मंत्रालय के अधीन आने वाला कस्तूरबा गांधी बालिका विद्यालय, उसमें 9 करोड़ रुपए निकाल लिए गए और बच्चे मौजूद नहीं थे, उनकी उपस्थिति शून्य थी, बावजूद इसके भोजन और स्टेशनरी का पैसा निकाला गया।
और फिर योगी सरकार क्या करती है दोस्तों? योगी सरकार पहली बात तो एनटीपीसी के गेस्ट हाउस में पालतू मीडिया को बुलाती है, हम्म, और उनको बताती है कि भाई आप उत्तर प्रदेश के नाम पर फिर सिर्फ पॉजिटिव खबरें दिखाएं, सकारात्मक खबरें दिखाएं, और यही कुछ किया भी जाता है दोस्तों। आपको याद होगा, आपकी स्क्रीन पर यह खबर है, dainik jagran ने यह दावा किया था कि प्रयागराज में या गंगा के तट पर जो इस वक्त हम लाशों को जिस तरह से दफन किया गया है, ये जो है हालात 2017-18 में भी थे। alt news ने इसकी पड़ताल की और पाया dainik jagran का दावा सरासर झूठा था। और क्यों, मैं आपको बताता हूं। यह खबर देखिए आपकी स्क्रीन पर। आईएएनएस की इस खबर के मुताबिक 2014 और 2017-18 जब योगी सरकार आ गई थी, dainik jagran को भारतीय जनता पार्टी सरकार से अब तक 100 करोड़ रुपए मिले हैं।
मैं कोई दावा नहीं कर रहा हूं यहां पर, मैं सिर्फ इस खबर के हवाले से dainik jagran से पूछना चाहता हूं और उन तमाम अखबारों से पूछना चाहता हूं कि इस सरकारी मदद के चलते कहीं आपके हाथ तो नहीं कांपते हैं सच दिखाने में? बताइए, कहीं आपके हाथ तो नहीं कांपते हैं? और ये जो मैं कह रहा हूं, क्या मैं गलत कह रहा हूं? अगर मैं गलत कह रहा हूं तो ये जो दावा आईएएनएस ने किया है या alt news ने किया, आप इसे गलत साबित कर दीजिए। और बात यहां नहीं रुकती दोस्तों, dainik bhaskar की एक खबर देखिए आपकी स्क्रीन पर है। इस खबर के मुताबिक एक वीडियो सामने आया था। उस वीडियो में उत्तर प्रदेश में भाजपा के सोशल मीडिया का एक लीडर वो फोन पर किसी से कह रहा था कि तुम, हम लोग एक प्रचार चला रहे हैं योगी सरकार के पक्ष में, आप 25 ट्वीट कीजिए और हर ट्वीट का आपको 2 रुपए मिलेगा, यानी कि पचास, 25 ट्वीट्स का आपको 50 रुपए मिलेगा। यह खबर जैसे ही सामने उभर कर आती है, इसकी चर्चा former IAS officer surya pratap singh अपने ट्विटर पर करते हैं। बजाय कि इस मुद्दे से शर्मिंदा होने के बजाय, क्या आप जानते हैं यूपी पुलिस क्या करती है, योगी शासन क्या करती है? वो लोग former IAS officer surya pratap singh के खिलाफ एफआईआर कर देते हैं और surya pratap singh पर यह छठा एफआईआर है। surya pratap singh इसी तरह से इस सरकार की नाकामी का, नाकामियों का मुद्दा उठाते रहे हैं और उनके खिलाफ यह अब तक का छठा एफआईआर है। और योगी सरकार की हकीकत का पर्दाफाश तब हुआ जब allahabad high court ने सख्त आदेश में कहा कि surya pratap singh की गिरफ्तारी नहीं होगी और उनके एक ट्वीट पर उन्होंने उन्नाव पुलिस को बाकायदा अपनी रिपोर्ट पेश करने को कहा है। यानी कि जो दावे योगी सरकार ने किए जिसके तहत surya pratap singh को टारगेट किया जा रहा था, वो फिलहाल अदालत के इस आदेश से हवा होते दिखाई दे रहे हैं। यही नहीं दोस्तों, aligarh की एक और खबर आपके सामने स्क्रीन में है। वहां पर अवैध शराब पीने से उसमें अब तक 87 लोग मारे गए हैं। आपके सामने खबर देखिए दोस्तों, UP hooch toll kills 87 people, families to get 5 lakh aid. मैं आपसे जानना चाहता हूं ना, ये रामराज्य के हालात हैं, क्योंकि आप तो बहुत संस्कारी बातें करते हैं। यहां पर अवैध शराब पीने से 87 लोग मारे गए हैं, मगर क्या आप aligarh की इस घटना की चर्चा कहीं पर भी सुन रहे हैं? क्या मुख्य धारा का मीडिया yogi adityanath को कटघरे में खड़ा कर रहा है कि ये देखिए क्या हो रहा है आपके राज में? मैंने आपको तमाम खबरें बताई हैं, उल्टा जो लोग ये खब-, अ, सवाल खड़े कर रहे हैं आप उस पर एफआईआर कर रहे हैं, मजाक बनाकर रख दिया आपने।
मगर उसकी चर्चा करने से पहले मैं आपको, आपसे यह सवाल पूछना चाहता हूं। कल प्रधानमंत्री कार्यालय ने इस बात की घोषणा की कि बारहवीं की कक्षाएं नहीं होंगी, सीबीएसई के बोर्ड्स नहीं होंगे। मैं ये बात पूछना चाहता हूं कि इस बात की घोषणा तो स्वास्थ्य मंत्री कर सकते थे, चलिए मान लिया वो अस्पताल में है। इस बात की घोषणा शिक्षा सचिव कर सकते थे, इस बात की घोषणा एक प्रेस रिलीज के जरिए की जा सकती थी, मगर इस बात की घोषणा किसने की? प्रधानमंत्री कार्यालय ने। यानी कि प्रधानमंत्री कार्यालय प्रचार का इतना भूखा है कि बारहवीं की परीक्षाएं रद्द हो गईं, उस बात की भी घोषणा प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की तरफ से की जाएगी। और जो असली मुद्दा है उसे आप संबोधित नहीं करेंगे, और वो है मेरे देश के अंदर बेरोजगारी का मुद्दा। दोस्तों, बेरोजगारी की चर्चा करने से पहले मैं आपको एक बहुत ही खतरनाक आंकड़ा दिखाता हूं। यह कोरोना से पहले का आंकड़ा है। आपके स्क्रीन पर youth unemployment rate, this is data for 2019 pre covid, यानी कि 2019 का आंकड़ा है दोस्तों। और इसमें देखिए, सबसे ज्यादा बेरोजगारी देश के युवाओं में, सबसे ज्यादा बेरोजगारी है ब्राजील में 27.5, तुर्की में 24.6 और तीसरे नंबर पर भारत है 23.0। और सबसे कम आंकड़ा है तंजानिया का 3.5 यानी कि 3.5। यह हालत है दोस्तों हमारे देश में बेरोजगारी को लेकर। मगर यह आंकड़ा कब का था? यह आंकड़ा था कोरोना से पहले का। अब कोरोना के बाद बेरोजगारी बद से बदतर होती जा रही है, वो मैं अब आपको बताने वाला हूं। कैसे? आपकी स्क्रीन पर। यह आंकड़ा CMIE का है और यह आंकड़ा क्या कहता है मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं, आपके पूरे स्क्रीन पर आएगा। कोरोना की दूसरी लहर के कारण देश में एक करोड़ से ज्यादा भारतीयों की नौकरी चली गई है और सत्तानवे फीसदी से ज्यादा परिवारों की कमाई घट गई है। Private think tank centre for monitoring Indian economy CMIE के CEO महेश व्यास ने यह बात कही है। उनका कहना है कि मई के अंत तक देश की बेरोजगारी दर 12 फीसदी तक आ सकती है। अप्रैल में यह दर थी 8 फीसदी। पिछले साल देशव्यापी लॉकडाउन के कारण मई में बेरोजगारी दर का रिकॉर्ड 23.5 फीसदी तक पहुंच गया था। कई एक्सपर्ट्स की राय है कि संक्रमण की दूसरी लहर का पीक चला गया है। अब राज्य धीरे-धीरे आर्थिक गतिविधियों पर लगे प्रतिबंधों को हटाएंगे, इससे इकोनॉमी को मदद मिलेगी। चलिए, ये जो बात कर रहे हैं एक्सपर्ट्स, मैं उम्मीद करता हूं ये सही होगा, मगर 12 फीसदी दोस्तों, ये जो बेरोजगारी है किसी Black Fungus से कम नहीं है। Black Fungus की मैं बात क्यों कर रहा हूं? क्योंकि जो लोग कोरोना से ठीक हो रहे हैं, 8 या 9 दिनों में उन्हें Black Fungus जकड़ रहा है। और ये जो Black Fungus है ना, इसकी स्ट्राइक रेट 90% है। अधिकतर लोग जो Black Fungus से ग्रसित होते हैं वो मारे जाते हैं।
होता क्या है, जैसे ही आपको कोरोना होता है तो आपके शरीर की जो इम्यूनिटी है वो खत्म हो जाती है और फिर आपको Black Fungus की बीमारी जकड़ लेती है, जिसमें आपको खांसी होती है, सांस लेने में मुश्किल होती है, उल्टी होती है, तमाम चीजें होती हैं। यह Black Fungus महामारी है। यह है कोरोना का परिणाम Black Fungus. और यकीन मानिए दोस्तों, ये जो बेरोजगारी है इस वक्त, यह भी किसी Black Fungus से कम नहीं है। मैं आपको बतलाना चाहता हूं कि इसका असर क्या पड़ने वाला है आने वाले दिनों में, और यह सबसे चिंतित करने वाले आंकड़े हैं जो अब मैं आपको बताने वाला हूं। एक एक करके आपकी स्क्रीन पर आएगा। जिन लोगों की नौकरी छूट गई है उन्हें दोबारा से मुश्किल से रोजगार मिलेगा। जी हां, जिन लोगों की नौकरी छूट गई है दोस्तों, फिर से रोजगार नहीं मिलेगा। सबसे चिंतित करने वाली बात यह। उसके बाद असंगठित यानी अनऑर्गेनाइज्ड क्षेत्र में नौकरियां जल्द मिलने लगेंगी, लेकिन क्वालिटी जॉब और संगठित क्षेत्र में रोजगार के अवसर बनने में एक साल तक का वक्त लगेगा। यानी कि जो मध्यम वर्गीय परिवार हैं, जिनके दिमाग में छद्म राष्ट्रवाद का धतूरा जो है वो चटा दिया गया है या डाल दिया गया है, और जहां पर ऑर्गेनाइज सेक्टर में नौकरियां मिलती हैं दोस्तों, वहां मुश्किल आने वाली है। इसके बाद इकोनॉमी खुलने लगी है, इससे बेरोजगारी की समस्या थोड़ी बहुत सुलझेगी, लेकिन समस्या पूरी तरह से खत्म नहीं होगी। उसके बाद आइए, इस समय मार्केट में लेबर पार्टिसिपेशन रेट घटकर 40% पर आ गया है। महामारी से पहले लेबर पार्टिसिपेशन रेट 42.5% था। ऐसे में मैं आपसे जानना चाहता हूं कि क्या बेरोजगारी से आप मुंह मोड़ सकते हैं? क्या सरकार का अपना कोई प्लान है कि बेरोजगारी की समस्या को किस तरह से संबोधित किया जाए, या इसी तरह से प्रचार और प्रसार के जरिए आप मुद्दों को भटकाते रहेंगे? आपको यह बात समझनी पड़ेगी दोस्तों कि आखिर yogi adityanath जैसे मुख्यमंत्री यह प्रचार प्रसार क्यों कर रहे हैं। वो लोग ये प्रचार प्रसार इसलिए कर रहे हैं क्योंकि देखिए, हो सकता है महामारी से कुछ लाखों लोग प्रभावित हों, मगर सरकार चाहती है कि जो बाकी कई करोड़ों लोग हैं वो उस हकीकत को ना देखें। मगर हकीकत यह है कि कोरोना का दंश प्रदेश में हर परिवार को किसी ना किसी तरीके से प्रभावित कर रहा है। आपके आसपास हर एक शख्स की कहीं ना कहीं मौत हुई है और सरकारें इन आंकड़ों को दबा रही हैं। मैं आपको बतलाना चाहता हूं दोस्तों कि राजस्थान की गहलोत सरकार ने क्या किया। आपके सामने दोस्तों यह खबर dainik bhaskar की। प्रत्यक्ष किम प्रमाणम, भास्कर को कचरा पात्रों में मिली 500 वायल में से 20 वायल बतौर सैंपल देखिए। हम बेंच नंबर भी बता रहे हैं, मंत्री जी इसकी जांच करा लें।
यानी कि कोरोना को लेकर वैक्सीन्स जो आ रही हैं वो बर्बाद हो रही हैं। और वहां के जो मंत्री हैं रघु शर्मा, वो ये कह रहे हैं ऐसा कुछ नहीं हो रहा है, जबकि dainik bhaskar ने अपनी पड़ताल में पाया है, उनके पास वो वायल है, आप देख सकते हैं दोस्तों, वो वैक्सीन्स की तमाम वायल्स, इसकी तस्वीर बाकायदा dainik bhaskar ने छापी है। आज मैं आपसे सवाल पूछना चाहता हूं कि क्या आप इस चीज से अपना मुंह मोड़ सकते हैं? पिछले साल आपने भीलवाड़ा मॉडल की दुहाई दे देकर गहलोत साहब बड़ी बड़ी बातें की थी। इस बार राजस्थान पूरी तरह से नाकाम रहा है कोरोना संकट का सामना करने के लिए। हां, एक चीज की मैं जरूर तारीफ करना चाहूंगा आपकी कि कम से कम आप उन लोगों पर एफआईआर नहीं करते, उन लोगों पर पुलिस केस नहीं करते जो लोग हकीकत सामने लाते हैं। मैं उम्मीद करता हूं गहलोत साहब कि ये जो हकीकत आपके सामने आ रही है आप इस पर काम करेंगे। क्या लिखा है dainik bhaskar ने, बहुत दिलचस्प बात है दोस्तों। ऐसी ही आधी से ज्यादा भरी हुई वैक्सीन्स की सैकड़ों और वायल अब भी dainik bhaskar के पास हैं। स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर रघु शर्मा हमारे ऑफिस से इसे मंगवा सकते हैं। हमारा पता है dainik bhaskar ऑफिस, 10 JLN Marg, Malviya Nagar, Jaipur, pin code 302015। मैं यही समझना चाहता हूं दोस्तों, dainik bhaskar जैसे अखबारों ने तो फिर भी हिम्मत दिखाई है, उत्तर प्रदेश की भी तस्वीर को आपके सामने लाते रहे, मगर क्या यह हिम्मत हमारे मुख्य धारा के न्यूज चैनल्स दिखाएंगे उन सरकारों के खिलाफ जो कि पत्रकारों पर दबाव बनाते हैं या पत्रकारों के मुंह में नोट डाल देते हैं जिसके चलते उनका मुंह नहीं खुलता? बताइए बताइए। क्योंकि देखिए साहब, न्यूज चक्र में, NewsClick में हमारी तो मजबूरी है, क्योंकि हम जनता की सुनते हैं, हम जनता के मुद्दे उठाते हैं, इसलिए मुद्दे लगातार हम आपके सामने लाते रहेंगे और इस बात से हमें कोई नहीं रोक सकता। abhisar sharma को दीजिए इजाजत। नमस्कार।